ये दिख रहा दिख रहा है ये सब मोहब्बत का चोट है। 2014 में लगल रहे मुंबई।
पवन सिंह मोस्ट ऑफ अपने कंट्रोवर्सीज को लेकर इतने ज़्यादा कॉन्शियस रहते हैं कि वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उसे कभी भी ओपन नहीं करते। आपको बता दें, फिर वो चाहे अक्षरा का मामला हो या पत्नी नीलम की फांसी हो या फिर भोजपुरी में कोई भी ऐसी कंट्रोवर्सी जिसमें पवन सिंह गाहे बगाहे रिलेट करते हैं तो उससे वो हमेशा दरकिनार ही रहते हैं या यूं कह लें अपने ज़ुबान को वो सिल लेते हैं। हाँ, अगर गाना चोरी का मामला आया हो कभी तो उसके लिए वो ओपनली बोलते हैं, क्योंकि पवन सिंह इन सब चीज़ों में यकीन नहीं करते। खैर, आज हम आपको कुछ ऐसा दिखाने वाले हैं जहां पवन सिंह का दर्द छलका और वो भी अपने प्यार के लिए। जी हाँ, पवन सिंह ने अपनी एक चोट दिखाई और लोगों से ये कहा कि ये सन 2014 में लगी हुई चोट है और ये भी प्यार के लिए। आपने देखा होगा पवन सिंह जब भी कभी भी हाफ स्लीव्स या हाफ कमीज़ या शर्ट, हाफ टी शर्ट्स पहनते हैं तो ये जो चोट लगी है उन्हें वो दिखाई देती है साफ तौर पर। लेकिन पवन सिंह ने कभी इस तरह से बातें मीडिया में इसके बाद नहीं की। जी हाँ, और ये जो मीडिया में बातों की बात हम कर रहे हैं, ये भी मीडिया में बात कही गई नहीं है। ये तो एक शादी में गए थे पवन सिंह और वहाँ वो कुछ ज़्यादा ही इमोशनल हो गए और उन्होंने अपने शर्ट को, जो कि उन्होंने फुल स्लीव्स की शर्ट पहनी थी, उसके बटन ओपन किए और फिर उन्होंने लोगों को दिखाया कि किस तरह से उन्हें प्यार में चोट मिली है। अगर लोग अक्षरा सिंह से इसे रिलेट कर रहे हैं तो हम आपको बता दें कि अक्षरा सिंह तब तक इनकी लाइफ में नहीं आई थी। ये पवन सिंह के उस दर्द की कहानी है जो बहुत कम लोग जानते हैं। अगर उस दौर की बात करें तो तब पवन सिंह रिलेशनशिप में थे रानी चटर्जी के या फिर रूबी सिंह के, तो ये उससे ही जुड़ा कुछ मामला हो सकता है। वैसे रानी चटर्जी से भी आप इसे बहुत कम रिलेट कर सकते हैं क्योंकि रानी चटर्जी के मुताबिक पवन और उनका रिलेशन 2013 में ही ख़त्म हो चुका था। तो ये हो सकता है कि रूबी सिंह से रिलेटेड हो या फिर काव्या सिंह, जिनकी बात मीडिया में बहुत ही कम की गई है, या यूं कह लें कि बहुत सारे लोग तो जानते भी नहीं हैं उन्हें। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।